तो जो है एक कहावत आपने भी ज़रूर सुनी होगी कि उधार एक ऐसा जादू है, सॉरी उधार एक ऐसा जादू है जो कि हम आपको देंगे और आप जो है गायब हो जाओगे। मतलब क्या हुआ कि व्यक्ति, मतलब जो भी माल बेचने वाला होता है वो अपने कस्टमर्स को उधार पे माल बेचता है और बेचने के बाद वो जो है लापता हो जाता है। कहने का मीन्स ये है, उधार में माल बेचने के बाद जो कस्टमर्स होता है वो बिल्कुल नज़र ही नहीं आता पैसों के मामले में। तो फिर जो है आज के इस वीडियो में और एक छोटे से टॉपिक में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि उधार पे माल बेचना कितना सही होता है। जिस तरीके से मैंने लोकल मार्केट्स में काम किया और वहाँ पे जो है जो जिस तरीके से चीज़ें होती हैं उधार को लेकर, तो उसके बारे में कुछ छोटा सा नॉलेज मैं आपको शेयर करने वाला हूँ कि आखिर में उधार देना सही होता है या फिर नहीं, ये हमारे बिजनेस के लिए कितना सही है या फिर नहीं। सो Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। टॉपिक में आगे बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हमारे वीडियो के ज़रिए से मिलती रहेंगी, तो channel आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो फिर जो है ज़्यादा समय न लेते हुए हम बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। सो एक चीज़ आप समझिए, ये है उधार। उधार मीन्स क्या होता है कि हम जो है जो प्रोडक्ट बनाते हैं वो जो है हमारे कस्टमर्स को या फिर जो भी जहाँ भी हम माल बेचते हैं तो उधार पे बेच देते हैं, मतलब बिना पैसे के बेच देते हैं। अब इसको किस तरीके से जो है हम डिसाइड करेंगे कि उधार पे बेचे या फिर नहीं बेचे। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल होते हैं कि भाई नया बिजनेस है, अगर हम दुकानदार को उधार नहीं देंगे तो फिर वो माल कैसे खरीदेगा, तो उधार तो देना पड़ेगा। ऐसा जो है काफ़ी सारे लोगों के मन में जो है सवाल होता है। पहला हो गया हमारा प्रोडक्ट और दूसरा हो गया हमारे प्रोडक्ट का प्राइस। अब देखिए उधार को कैसे डिसाइड किया जाता है। अगर आपका प्रोडक्ट जो भी आप बना रहे हो और वो अगर जो है आप लोवेस्ट मार्जिन, जो प्राइस मार्जिन मनी होती है, जो मार्जिन मनी आपकी होती है, अगर आप लोवेस्ट प्राइस पर आप काम कर रहे हो, मतलब कम से कम मार्जिन पर प्रोडक्ट को देखते हुए, मतलब क्वालिटी आप मेंटेन करके चल रहे हो और कम से कम मार्जिन पर आप काम कर रहे हो, तो जो है उस कंडीशन में आपको माल जो है उधारी पे नहीं बेचना चाहिए। ये चीज़ें आप क्लियर कर लेना। जो आपका प्रोडक्ट, देखो सबसे पहले जो आपका फोकस होना चाहिए वो है प्रोडक्ट और कस्टमर की जो है नीड। तो कस्टमर को क्या है, पहले आपको प्रोडक्ट को डिसाइड करके उसकी प्राइस को डिसाइड करनी पड़ेगी और उसके बाद जो है आपका प्राइस लोएस्ट है और मार्जिन भी लोएस्ट है, तो इस कंडीशन में जो है उधार ज़्यादातर नहीं दिया जाता। और जो बिजनेस कोचेस वगैरह होते हैं तो उनके मुंह से मैंने ये भी सुना है कि जो जितने कम मार्जिन पे आप काम कर रहे हो और आपका प्रोडक्ट यूनिक है, मतलब कस्टमर की डिमांड उस पर हो रही है, कस्टमर खुद से मांगता है, तो उस कंडीशन में उधार पे माल बिल्कुल भी नहीं बेचनी चाहिए। और जो है सेकंड कंडीशन में क्या होता है, अगर आपका जो प्रोडक्ट है और इस प्रोडक्ट में जो है आपका मार्जिन ज़्यादा है और जो जिस कस्टमर को आप देने वाले हो, जिस दुकानदार, जिस काउंटर पे आपका माल जाएगा, तो वहाँ पे जो है आपका मार्जिन मतलब कस्टमर का मार्जिन लो है, तो उस कंडीशन पे जो है आप उधारी के तरफ जा सकते हो। और जो है तीसरे कंडीशन के बारे में बात करते हैं तो वो जो है आपके लिए थोड़ा रिस्की हो सकता है। ऐसा क्यों? तो इसको कुछ इस तरीके से जो है हम समझते हैं। कई सारे ऐसे कस्टमर्स आपको मिलेंगे, ऐसे दुकानदार या फिर जो भी हो, वो ऐसे मिलेंगे कि तो वो आपके लिए थोड़ा रिस्की हो सकता है। और रिस्की कैसे होगा? बाय the way, जो अभी हमारा कस्टमर है वो हमसे वादा करता है कि भाई आप माल दे दो, नेक्स्ट टाइम में आप जो है पेमेंट आप उठा लेना। तो कई कई बार ऐसा होता है कि हम भरोसे भरोसे के चलते दे तो देते हैं, लेकिन वो पैसा रिकवरी हमको नहीं मिलता। तो इस कंडीशन पे क्या होता है कि अगर आपका लॉयल कस्टमर है और उनको आपके प्रोडक्ट की नीड है, मतलब वो आपकी प्रोडक्ट की जो है डिमांड करता है, नीड बेसिकली लॉयल कस्टमर जिसको बोलते हैं, हमेशा आपसे जुड़ा हुआ है और आप ही का जो है वो माल खरीदते रहता है, तो उस कंडीशन पे आप जो है उधार पे काम कर सकते हो। लेकिन डिपेंड ये करेगा कि आपका जो पेमेंट पेमेंट सर्कुलेशन है वो कितने टाइम तक रिकवर हो जाता है, कितने टाइम से कितने टाइम तक जो है आपका पेमेंट रिकवर हो जाता है, तो उस कंडीशन पे जो है आप उधार पे काम कर सकते हैं। और जो उसके आगे एक और कंडीशन है जिसमें हमको मजबूरन जो है माल बेचना पड़ता है उधारी पे। वो कैसे? वो इस तरीके से कि जो हमारा प्रोडक्ट है वो कस्टमर को नीड नहीं है, मतलब ज़रूरत उनको बिल्कुल भी नहीं है, फिर भी हम उनको ज़बरदस्ती जो है माल बेचते हैं, प्रोडक्ट जो है बेच देते हैं। तो उस कंडीशन पे क्या होता है कि आपको उधारी देना पड़ ही जाता है, क्योंकि उनको ज़रूरत नहीं है और जो है आपका नया प्रोडक्ट है, तो उस कंडीशन पे आप दे सकते हो। बट क्या होता है कि देने को तो दे दोगे पर वो रिकवर होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि आपने उसे ज़बरदस्ती जो है माल दिया है कि एक बार आप ट्रायल कीजिए, ट्रायल करके आप देखिए रिजल्ट क्या मिलता है, बाद में आप पैसे दे देना। ऐसी बहुत सारी बातें होती हैं जब आप रिटेल काउंटर्स या फिर होलसेल काउंटर्स पे जाते होंगे। तो उस कंडीशन पे जो है अगर प्रोडक्ट आपकी अच्छी निकली तब उस कंडीशन पे वो चीज़ें जो है सही होती है, और अगर प्रोडक्ट में उनको ख़राबी लगी या क्वालिटीज़ में और कुछ चीज़ों पे, तो फिर पैसा जो है आना बहुत ही मुश्किल हो जाता है।
प्रोडक्ट, तो इस प्रोडक्ट में जो है हमारा क्वालिटी भी सही है, कस्टमर की भी बहुत ज़्यादा नीड होती है और जो है टाइम टू टाइम कस्टमर जो है डिमांड करते रहता है, करते रहता है, मतलब हमेशा इसकी रिक्वायरमेंट बढ़ती जाती है। तो इस कंडीशन पे क्या होता है कि आपका प्रोडक्ट जो है वैल्यूबल है, मतलब कस्टमर को हमेशा डिमांड होती है और आपके प्रोडक्ट में जो है क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो सबसे पहले जो है प्रोडक्ट की क्वालिटी को मेंटेन करना ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जब तक आपका प्रोडक्ट जो है क्वालिटी में नहीं रहेगा तब तक आपको ये उधार की जो झंझट है वो पाल के रखना ही पड़ेगा। मतलब ये उधार की जो सिस्टम है वो आपको चलाते रहना पड़ेगा। उससे अच्छा जो है आपके प्रोडक्ट पर आप एक एक मोनोपोली बना के आप रख सकते हो और उस कंडीशन पे जो है माल बेच सकते हो और दोबारा आपको उधार पे माल बेचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये होती है उधार को समझने का एक तरीका। और कभी ये आपने ये चीज़ सुनी होगी कि मारवाड़ी और गुजराती लोग कभी भी उधार पे धंधा नहीं करते, चाहे कोई भी कंडीशन हो जाए, कितना बुरे से बुरे दिन देखने उनको पड़ जाए, पर वो उधार पे कभी भी माल नहीं बेचते। क्रेडिट क्रेडिट पे वो कभी भी माल नहीं बेचते। ये आपने नोटिस किया होगा, देखा भी होगा। तो ये जो है उनकी क्वालिटी है, जो मारवाड़ी व्यापारी है या फिर जो गुजराती व्यापारी है, बिजनेसमैन है, उनके एक जो है क्वालिटी मैं देखा हूँ कि कभी भी वो उधार पे माल नहीं बेचते हैं। तो यही था आज का हमारा एक छोटा सा टॉपिक और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ें ज़रूर समझ में आई होंगी। और आप कमेंट ज़रूर कीजिए कि क्या उधार पे माल बेचना सही है या फिर नहीं, आपको क्या लगता है कि उधार पे माल बेचना चाहिए या फिर नहीं, कमेंट आप ज़रूर कीजिए। मिलते हैं आने वाले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।